B.A. पार्ट फर्स्ट के विद्यार्थियों, हिंदी साहित्य के इतिहास के अंतर्गत आज आपको भक्ति आंदोलन के बारे में बताया जाएगा। आपके, आपको बताया जा चुका है कि आपके सिलेबस में हिंदी साहित्य के चार युगों में से प्रथम दो युग सम्मिलित हैं, शामिल किए गए हैं आदिकाल और भक्तिकाल। आदिकाल के बारे में आपको कई ई व्याख्यानों के माध्यम से परिचय कराया जा चुका है। आज आपको भक्ति एवं भक्ति काल के संदर्भ में सामान्य जानकारी दी जाएगी कि भक्ति आंदोलन के अंतर्गत भक्ति क्या है, आंदोलन के रूप में ये कैसे परिवर्तित हुआ और कैसे ये साहित्य में एक प्रमुख धारा बन जाती है। हिंदी साहित्य के संदर्भ में भक्ति काल से तात्पर्य उस काल से है जिसमें मुख्यतः भागवत धर्म के प्रचार प्रसार के परिणाम स्वरूप भक्ति आंदोलन का सूत्रपात हुआ था और अपनी लोकोन्मुख प्रवृत्ति के कारण धीरे धीरे लोक प्रचलित भावनाएँ भक्ति भावना की अभिव्यक्ति का माध्यम बनने लगी थी और बाद में भक्ति विषयक विपुल साहित्य की बाढ़ सी आ गई थी। परंतु ये भावना वैष्णव धर्म तक ही सीमित न थी। इसमें शैव, शाक्त आदि धर्मों के अतिरिक्त बौद्ध, जैन धर्म संप्रदाय तक इसके प्रभाव से प्रभावित हुए बिना न रह सके। भक्ति आंदोलन की जो अवधि है वो आचार्य शुक्ल ने संवत तेरह सौ पचहत्तर से संवत सत्रह सौ तक मानी है। भारतीय धर्म साधना के इतिहास में भक्ति मार्ग का विशिष्ट स्थान है। विद्यार्थियों, भक्ति आंदोलन इतना व्यापक, गहरा, लोकोन्मुखी और प्रभावशाली था कि इसे देखकर किसी का आश्चर्यचकित हो जाना अस्वाभाविक नहीं था। एक प्रकार से यह पहला भारतीय नवजागरण था जो कश्मीर से कन्याकुमारी, गुजरात से असम तक फैला हुआ था। याद रखना चाहिए कि सारे देश में इसका प्रसार एक साथ नहीं हुआ है, कहीं पहले तो कहीं काफ़ी बाद में। अपनी अपनी ऐतिहासिक परिस्थितियों के कारण यह कहीं छठवीं शताब छठवीं शताब्दी या सातवीं शताब्दी में फैला, कहीं बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में तो कहीं पंद्रहवीं शताब्दी में। देश के अन्य अंचलों की अपेक्षा हिंदी भाषा भाषी प्रदेश का भक्ति आंदोलन अपने वैविध्य और अंतर्विरोधों के कारण काफ़ी जटिल और नाना रूपात्मक है। भक्ति आंदोलन भक्ति आंदोलन के साथ देश के विभिन्न अंचलों में जातीय संगठन की शुरुआत भी हो जाती है। संस्कृत और अपभ्रंश का पल्ला छोड़ भक्तों ने देश भाषा में लिखना आरंभ किया। सबसे पहले आलवार भक्तों के माध्यम से तमिल जाति बनी। बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में कन्नड़ जाति का उदय हुआ। बंगला, गुजराती, हिंदी जाति का उदय लगभग एक साथ हुआ पंद्रहवीं शताब्दी में। हिंदी प्रदेश में कबीर पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने संस्कृत को कूप जल और भाखा को बहता नीर कहा। तुलसीदास ने भी जोखिम उठाकर संस्कृत को छोड़ करके अवधी भाषा में लिखना प्रारंभ कर दिया।
विद्यार्थियों, ये जो भारतीय धर्म साधना का इतिहास है, उसमें भक्ति का एक विशेष स्थान है। यद्यपि संहिता भाग में जो इसका रचना काल है, उसके बारे में इसका कोई अस्तित्व नहीं मिलता है। वैदिक युग है, उसमें यज्ञ और कर्मकांड के माध्यम से धार्मिक अनुष्ठान हुआ करते थे और आगे लोग प्राय प्राकृतिक वस्तुओं और घटनाओं के मूल में किसी देवता की कल्पना कर लेते थे और उसको प्रसन्न करने के लिए यज्ञ आदि का भी आयोजन किया करते थे और उनके दैनिक जीवन में उसकी उल्लासमयी अभिव्यक्ति भी होती थी। उनका मुख्य भाग ध्यान था जो ऐहिक सुखों पे या सांसारिक सुखों पर ही आधारित था। वे अंतःकरण की साधना की अपेक्षा बाह्य विधानों का अनुसरण अधिक करते रहते थे। फिर भी शुभाशुभ के परिणामों में उनका गहरा विश्वास था और वे यज्ञ आदि कर्म कांडों से अनुप्राणित थे, उनमें लगे रहते थे। इस प्रकार से जो सार्वभौमिक मौलिक एकता के प्रतिपादन के द्वारा जो परमात्म तत्व की प्रतिष्ठा उस समय हो गई थी, उसमें देवी देवताओं का भी मानवीकरण हो रहा था, जिसकी परिणति अवतारवाद में हुई। हिंस्र और कठोर वृत्तियों का स्थान क्रमशः कोमल वृत्तियाँ लेने लगी, जिसका प्रभाव भारतीय भक्ति साधना पर पड़ा था। श्रमण संस्कृति के द्वारा भी इस प्रकृति को बहुत अधिक महत्व दिया गया था। आर्यों की अनेक सभाएँ और परिषदें हुआ करती थी और जिसमें उपस्थित अनेक तर्क वितर्क और दार्शनिक विवेचन के परिणाम स्वरूप ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद नामक भागों की रचना भी हुई थी। जीवात्मा और अव्यक्त प्रकृति की भावना का उदय संभवतः इसी अवधि में हुआ था। कर्मफल, जन्म अवतारवाद की कल्पना के आधार पर कर्म बंधन से जीवात्मा को उन्मुक्त करने के उपाय सोचे जाने लगे थे। कर्म जाल से पृथक रहकर परमात्म चिंतन में तल्लीन रहने के लिए तप आदि की व्याख्या की गई थी। वैदिक उपासना ध्यान योग के रूप में परिणत हो गई थी, जिससे श्रद्धा भक्ति का द्वार उन्मुक्त हो गया था। मोनियर विलियम्स के अनुसार भक्ति शब्द की उत्पत्ति भज से की जा सकती है। इसके आधार पर कहा जा सकता है कि भक्ति भावना आर्यों के दार्शनिक और आध्यात्मिक विचारों के फलस्वरूप क्रमशः श्रद्धा उपासना से विकसित होकर के उपास्य भगवान के ऐश्वर्य भाग में ले लेना जैसे भाग में परिणित हुई थी। भज अर्थात भाग लेना। वैसे भक्ति का सर्वप्रथम उल्लेख श्वेताश्वतर उपनिषद में मिलता है। विद्यार्थियों, ध्यान देने योग्य तथ्य है कि भक्ति का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है, तो इसका उत्तर आपको लघुत्तरात्मक प्रश्नों के रूप में प्राप्त होता है कि श्वेताश्वतर उपनिषद में सर्वप्रथम भक्ति का उल्लेख मिलता है। यह भी उल्लेखनीय है कि आर्यों के आने पर उन्हें यहाँ की यक्ष, किन्नर, गंधर्व, असुर, व्रात्य, विद्याधर आदि जातियों की नागर संस्कृति का भी परिचय मिलता है।
आर्य लोग मुख्यतः सैनिक जीवन के अभ्यासी थे और उनका जो जाति जीवन था वो ग्रामीण संस्कृति पर आधारित था। इन दोनों के मिलन और पारस्परिक आदान प्रदान से भारतीय संस्कृति का विकास हुआ, जिसकी छत्र छाया में भक्ति परंपरा का बीज भी विकसित हुआ। वैदिक भक्ति परंपरा के समानांतर दक्षिण भारत में द्रविड़ संस्कृत गर्भित पृथक भक्ति परंपरा का सूत्रपात हो चुका था। यह परंपरा ईसा पूर्व कई शताब्दियों से चली आ रही थी, जिसमें शरणागति और समर्पण की भावना प्रबल प्रबल रूप से पाई जाती थी, जो कालांतर में दक्षिण, दक्षिणात्य आचार्यों द्वारा उत्तर भारत में भी लोकप्रिय बनी। द्राविड़ भक्ति उपजियो लायो रामानंद, ऐसा बहुत प्रचलित है, कहा गया है। वास्तव में ईसवी शत, ईसवी सन के आरंभिक काल में ही उत्तर और दक्षिण दोनों परंपराओं का मिलन हो गया था, जिसका निदर्शन आडियारों और आडियारों के भक्ति साहित्य में सुलभ है। इसके अंतर्गत पूजा को भक्ति का मुख्य साधन माना गया था, जिसमें शिव की भांति तमिल भाषा का शब्द भी ठहराया गया है। मायोन या तिरुमाला को भी विष्णु का ही पर्याय बताया गया है। स्वयं भागवत को भी कन्नड़ प्रदेश में रचित कहा गया है। यह ग्रंथ मध्यकालीन भक्ति परंपरा का प्रमुख स्रोत रहा है। भागवत शब्द से आप सभी भली भांति परिचित होंगे और इसकी रचना कन्नड़ प्रदेश में दक्षिण भारत में हुई है। भक्ति भावना के संदर्भ में पाँच रात्र भी कम उल्लेखनीय नहीं है। इनका मुख्य उद्देश्य भक्ति मार्ग के साधन का निरूपण करना है। साधनाओं, संहिताओं ने देवालयों के निर्माण, इसमें आराध्य देव की प्रतिष्ठा और विधिवत पूजा अर्जन की विविध व्यवस्था भी दे दी गई थी। जो संहिता साहित्य था, उसमें ऐसा किया गया। इससे अवतारवाद को प्रचुर प्रश्रय मिला। ईसाई मत और इस्लाम धर्म की देन के रूप में भक्ति की स्थापना बहुत पहले ही अप्रमाणित हो चुकी है। अर्थात ये एक दुष्प्रचार हुआ था कि इस्लाम के या ईसाई मत से भक्ति की स्थापना हुई तो ये अप्रमाणित बात हो चुकी है। इधर श्रमण संस्कृति और साहित्य के आधुनिक विद्वानों ने भी परंपरा में अपना प्राचीन संबंध सूत्र दिखाने के प्रयत्न किए गए, जिन्हें उन्हें किसी एक ही उत्स से भिन्न भिन्न स्रोत से समझा जा सकता है। फिर भी इसमें रागात्मक शरणामत, शरणागति और समर्पण जैसे विविधतापूर्ण भाव विकसित नहीं हो पाए, जिसके दर्शन एतत् विषयक भक्ति साहित्य में या हमारे हिंदी भक्ति साहित्य में सुलभ है। भक्ति काल की सीमांकन के बारे में आपको विद्यार्थी बताया है कि आचार्य शुक्ल ने जो स्थापना की थी, वो अधिकांश के द्वारा स्वीकार्य की गई, अर्थात चौदहवीं शताब्दी के मध्य से सत्रहवीं शताब्दी के मध्य तक इसका समय माना गया।
अब जो हमारा भक्ति आंदोलन है, भक्ति आंदोलन किस किस तरह से उसका उद्भव होता है और कैसे प्रसार होता है और कैसे वो प्रभावित करता है, इसके बारे में आपको बताया जा रहा है। मध्यकालीन धर्मों में हिंदू, जैन, बौद्ध, पारसी, यहूदी, ईसाई प्रमुख थे, जिनका संपर्क द्वार उन्मुक्त था। लोक विश्वासों पर आधारित लोक धर्म की निष्ठा किसी धर्म विशेष में न थी। उसका धर्माचार परंपरागत और चमत्कार से प्रभावित था। आदिवासियों का धर्म अधिकतर उन्हीं तक सीमित था, किंतु संपर्क के द्वारा वे परस्पर न्यूनाधिक रूप से अनुप्राणित होते रहते थे। जाने अनजाने एक दूसरे का अनुसरण करने में भी नहीं हिचकते थे। फिर भी उन दिनों हिंदू और इस्लाम दो धर्म प्रधान थे। सिखों के देवी देवता प्राय हिंदुओं के ही थे, पर उनकी आचार पद्धतियों पर आगे चलकर के सैनिक वृत्ति की छाप पड़ी थी। जैन धर्म का प्रचार प्रसार दक्षिण पश्चिम के क्षेत्रों में अधिक था। बौद्ध धर्म पूर्वी प्रांतों में ही सिमट कर रह गया था। पारसी मत सात सौ इक्कीस में भारत में अपना पहला कदम रख चुका था। लगभग इसी समय इस्लाम धर्म व्यापारियों के माध्यम से मालाबार पहुँचा था, अर्थात सातवीं शताब्दी में, सातवीं शताब्दी के या आठवीं शताब्दी के प्रारंभ में। यहूदी ईसाइयों से ही पहले आ गए थे। ईसाई धर्म फादर थॉमस द्वारा दक्षिण भारत में प्रवेश पा चुका था, जिसका प्रचार प्रसार परवर्ती काल में आरंभ हुआ। हिंदू धर्म इस्लाम के संपर्क से मात्र व्यक्तिगत साधना का केंद्र न रह करके सामूहिक साधना का रूप धारण करने लगा था। उसके आंदोलनकारी प्रवृत्तियाँ उभरने लगी थी। फलस्वरूप प्राय सभी धर्मों में युगानुरूप परिस्थितियों के अनुरूप पंथों, संप्रदायों, उपसंप्रदायों तक की सृष्टि होने लगी थी। इस प्रयास में वैष्णव धर्म ने भागवत संप्रदाय के रूप में नेतृत्व किया और व्यापक प्रभाव भी डाला, जिसके माध्यम से भक्ति आंदोलन का सूत्रपात हुआ। अर्थात जैन, बौद्ध, हिंदू, पारसी, यहूदी, इन सब के बीच में जो वैष्णव धर्म था वो भागवत धर्म, भागवत संप्रदाय के रूप में नेतृत्व पाता है और व्यापक रूप से प्रभाव डालता है हमारे भक्ति आंदोलन पर। उसके अनुसरण से ही अन्य धर्मों ने भी अपनी अपनी सीमाओं में आवश्यक संशोधन परिवर्तन किए, लेकिन हिंदू धर्म के अंतर्गत शैव, शाक्त, सौर, स्मार्त, गाणपत्य आदि की गणना की जाती है। पंचदेव उपासना के परिणाम स्वरूप इनमें से सौर और गाणपत्य वैष्णव धर्म में ही शामिल हो गए। शेष तीनों देवों में शैव, शाक्त और कजाति वैष्णव धर्म से भी अधिक प्राचीन थी। अब जो शैव धर्म है, इसके अंतर्गत मध्यकाल में पाशुपत, वीरशैव, लिंगायत और कश्मीरी शैव संप्रदाय भी विख्यात थे।
ऐसे ही उपसंप्रदाय में नाथ योगी संप्रदायों की भी गणना की जा सकती है। वैष्णव धर्म अनुयायियों में स्वामी रामानंद और उनके अनुयायियों ने भी लोक प्रचलित भाषाओं का आश्रय लेके इन्हें प्रश्रय दिया था। इसी प्रकार अन्य संप्रदायों ने भी अपने अपने मतों के प्रचार के लिए क्षेत्रीय भाषाओं को ही अपनाया था। वैष्णव धर्म है, वैष्णव धर्म मूलतः भक्ति प्रधान है, जो योग साधना का परवर्ती होने के कारण उससे यत्किंचित प्रभावित ही कहला सकता है। अर्थात जो वैष्णव धर्म है वो भक्ति प्रधान है और उसमें योग साधना का इतना अधिक स्थान नहीं है। पांचरात्र के माध्यम से तंत्र साधना के तत्व किसी न किसी रूप में इसमें भले ही समाविष्ट हो गए हैं। पांचरात्र जो मत है उसके आधार पर ही मूर्ति विधान और मंदिर निर्माण की व्यवस्था मुख्यतः आधारित थी। वैष्णव धर्म संप्रदायों और उपसंप्रदायों की सृष्टि भी प्रधानतः इनके आचार्यों, इनके प्रवर्तकों और दार्शनिक सिद्धांतों की व्याख्या के कारण ही हुई थी। द्वैत, द्वैताद्वैत, विशिष्टाद्वैत, भेदाद्वैत, शुद्धाद्वैत इन्हीं के परिणाम थे। ये विभिन्न दार्शनिक संप्रदाय थे जो कई आचार्यों द्वारा प्रवर्तित कर किए गए थे और वैष्णव भक्ति के दार्शनिकता के आधार थे। इनके द्वारा अपनाई गई भक्ति किसी न किसी दर्शन पर आधारित थी। फलतः ये स्वयं को एक दूसरे से पृथक भी माना करते थे, परंतु ये दूसरी ओर ऐसे वैष्णव मतावलंबी उपसंप्रदायों का भी अस्तित्व था जो किसी दार्शनिक सिद्धांत पर बल देना अनिवार्य नहीं समझते थे, जैसे रामावत, सहजिया, वाराकरी, पंचसखा आदि ऐसे ही उपसंप्रदाय भी थे। शाक्त धर्म में भी दक्षिण मार्गी और वाम मार्गी नामक दो श्रेणियां बन गई थी। कबीर ने वाम मार्गी शाक्तों के प्रति विरक्ति और अनास्था प्रकट की थी, जो बहुधा अनाचार तक में लिप्त हो जाया करते थे। हिंदू धर्म को सुव्यवस्थित करने के लिए शंकराचार्य ने स्मार्ट शंकराचार्य ने स्मार्ट संप्रदाय की स्थापना की थी और पंचदेव उपासना की व्यवस्था की थी, जिसमें आगे चल कर के अंधविश्वास ने स्थान पा लिया था और जिससे भक्ति का जो मूल स्वरूप था वो धूमिल हो गया था। पारलौकिक फल की आशा में लौकिक मर्यादाओं में ही अनेक बंधन बनते गए, कसते गए। तीर्थ, मंदिर व्यापार के केंद्र बनने लगे थे। पंडे पुरोहितों के आचार व्यवस्था और मर्यादाओं का उल्लंघन करके उच्छृंखलता की श्रेणी में चले गए थे। श्रमण धर्म था, इसके अंतर्गत बौद्ध और जैन मतों की गणना की जाती है, जिसके अंतर्गत लोकधर्मी होने के कारण निर्गुण भक्ति पर न्यूनाधिक प्रभाव पड़ा था।
इसी समय इस्लाम जो धर्म था उसमें शरा और बेशरा नामक दो कोटियाँ थी। इनमें शरा सनातनी थे और बेशरा मस्त मौला फ़कीर थे, जो कभी कभी पीर पैगंबरों के चमत्कारपूर्ण करिश्मों का भी आश्रय लिया करते थे। अपने क्रियाकलापों में इस्लाम के मूल सिद्धांतों की उपेक्षा भी किया करते थे और इनका जो मज, इनका जो समुदाय था वो मजजूम नाम से अधिक प्रसिद्ध है, जिसके अनुयायी न तो रोज़ा नमाज़ रखते हैं और न पैगंबर के आस्थावान हैं। और जो बेशरा हैं, बेशरा साधक हैं, वो मलामाती कहलाते हैं, जो खुदा के कृपा पात्री कहलाते हैं। सबकी इनकी अपनी अपनी विशेषताएँ हैं। जो भारतीय सूफ़ी है, भारतीय सूफ़ी संप्रदाय है, वो बेशरा संप्रदाय के हैं और इस्लाम के अनुयायी न होकर के वे सनातन पंथ के मुसलमान से सब समय सर्वत्र मेल नहीं खाते। ऐसे में पाँच मुख्य संप्रदाय हैं, चिश्ती, कादरी, सोहरवर्दी, नक्शबंदी और शतारी। इसी तरह से केरल का जो शक्ता पूजक संप्रदाय है, वो बंगाल के धर्म ठाकुरों, सहजिया, बाउल, सत्यपीर, कार्ताभाजा संप्रदाय, उड़िया का पंचसखा संप्रदाय, महाराष्ट्र का वाराकरी और महानुभाव संप्रदाय भक्ति आंदोलन की ही उपज है, जिनके अनुयायियों द्वारा भक्ति काव्य की रचना हुई थी और इनके कारण हमारा हिंदी का भक्ति साहित्य है, वो विपुल समृद्ध हुआ था। अर्थात भक्ति आंदोलन में शैव, चाव, वैष्णव, श्रमण, इस्लाम और भारतीय सूफी इन सब का मिला जुला मिला जुला प्रभाव है, जिसमें, जिसने हमारे भक्ति आंदोलन के साहित्य को, हमारे हिंदी भक्ति के साहित्य को समृद्ध किया था। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति के संदर्भ में कहा था कि भक्ति इस्लाम के भय के कारण उत्पन्न हुई या हिंदू जाति की पराजित मानसिकता के कारण या निराशा से उत्पन्न हुई थी। लेकिन हजारी प्रसाद द्विवेदी ने शुक्ल जी का विरोध करते हुए लिखा था कि उन्होंने कहा कि जब मुसलमान हिंदुओं पर अत्याचार करने लगे तो निराश होकर हिंदू लोग भगवान का भजन करने लगे। ये बात अत्यंत उपासास्पद है। जब मुसलमान लोग उत्तर में मंदिर तोड़ रहे थे, उसी समय अपेक्षाकृत निरापद जो स्थान दक्षिण का था, भक्त भक्त लोगों ने भगवान की शरणागति की प्रार्थना की थी। मुसलमानों के अत्याचार के कारण यदि भक्ति की भावधारा को उमड़ना था तो वो सबसे पहले सिंध में उमड़ती और फिर उत्तर भारत में उसको प्रकट होना चाहिए था, लेकिन भक्ति तो दक्षिण भारत में उत्पन्न हुई थी। द्विवेदी जी भक्ति साहित्य को हत दर पराजित जाति का साहित्य नहीं मानते। वे कहते हैं कि अगर इस्लाम नहीं आया होता तो भी उस साहित्य का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। हिंदी के विद्वान कभी शुक्ल जी के मत का समर्थन करते हैं तो कभी द्विवेदी जी के मत का समर्थन करते हैं। बच्चन सिंह का कहना है कि ज़रूरत है दोनों मतों से हट करके कुछ विचार किया जाए।
अर्थात इसमें कोई संदेह नहीं कि मुसलमान आक्रमणकारियों ने मंदिर तोड़े, हिंदू जनता पर अत्याचार किए, लोगों को बलात् मुसलमान बनाया और यह भी निसंदिग्ध है कि गुरु नानक देव को छोड़कर किसी भक्त कवि ने मुसलमानों के विरुद्ध कुछ नहीं लिखा, पर मुसलमान बादशाहों और उनके अधीनस्थ सामंतों के अत्याचारों का इतिहास साक्षी है। लेकिन मुसलमान और हिंदू एक साथ मिलजुल कर रहने का प्रयास भी कर रहे थे। इसमें इतिहास इतिहास में इसका साक्ष्य हो न हो पर साहित्य में अवश्य है। किंतु मंदिरों के तोड़े जाने और हिंदुओं को ज़बरदस्ती मुसलमान बनाने का प्रभाव भक्तों पर न पड़ता, यह अनु अनु अब मनोवैज्ञानिक है। शुक्ल जी के कथन को पूर्णतः मान लेना कि भक्ति पराजय के कारण उत्पन्न हुई है, भक्तिकाल ही खंडित हो जाएगा। संत काव्य और सूफी काव्य उनके सैद्धांतिक दायरे से बाहर हो जाएँगे। इसी भांति शुक्ल जी का जो कथन है और द्विवेदी जी का कथन है, दोनों ही अर्ध सत्य हैं, ऐसा बच्चन सिंह का मत है। जो ग्रियर्सन हैं, उनकी औपनिवेशिक दृष्टि बड़ी ही एक तुच्छ मानसिकता को प्रदर्शित करती है। वे भक्ति आंदोलन पर आश्चर्य प्रकट करते हुए कहते हैं कि इसे, उसे ईसाइयत की देन मान लिया गया। इतने बड़े झूठ का प्रचार उनके द्वारा किया गया, ये अमान्य है। लेकिन वास्तव में ये है कि जो सूफी संत हैं या निम्न वर्ग का संप्रदाय है, वो कैसे हिंदू धर्म के या अद्वैतवाद के विरुद्ध खड़ा हो गया था और उसमें भक्ति आंदोलन कैसे धीरे धीरे समृद्धि पाता है लोक में, उसका एक सीधा सा रूप हमें भिन्न रूप भिन्न भिन्न तरीके से देखने को मिलता है कि जो तत्कालीन निम्न वर्ग था, वो व्यवस्था के विरुद्ध कैसे खड़ी हो जाती है। उसके मूल में भी कुछ आर्थिक पहलू होते हैं, जैसे निर्गुण भक्ति काव्य धारा है, उसका अजस्र प्रवाह हिंदी प्रदेश में देखा गया और अत्यंत सामान्य वर्ग में भी हिंदू मुसलमानों ने दोनों ने उनके गीत गाए। इतिहास में संभवतः पहली बार इस वर्ग ने अपनी आत्माभिव्यक्ति का अवसर पाया था और अपनी वाणी को जनता तक पहुँचाया था। तो जो भक्ति आंदोलन था, उस भक्ति आंदोलन के, भक्ति आंदोलन ने साहित्य को भी नए शास्त्र दिए थे, नए साहित्य साहित्य शास्त्र गढ़ा था और लोकप्रिय जातीय साहित्य या संस्कृति का साहित्य था, इसमें कलात्मकता थी और दूसरी ओर ये सामान्य मानव मात्र के लिए मानवतावाद का उद्घोष करने वाला था और समानता को प्रस्थापित करने वाला था। हमारा सांस्कृतिक, राजनीतिक एक गहन जन जन में बैठा हुआ एक ये आंदोलन था और बहुत प्रभावशाली था। भक्ति आंदोलन एक प्रकार से शोषित और पीड़ितों का भी स्वर है। दूसरी ओर इसमें राम भक्ति का आंदोलन भी है।
और जिसमें यथास्थितिवाद है, पहला आंदोलन है जो निर्गुण भक्तों का है, उसमें रहस्यवाद भी है तो दूसरी ओर ब्राह्मणवाद भी है। तो ये वास्तव में अनेक अंतर्विरोधों का काल था। ये अनेक अनेक तथ्यों को, बातों को, संस्कृतियों को, धारणाओं को, धाराओं को समेटे हुए था। धन्यवाद।